Hello and welcome back to my channel that is UPSC Affairs with M_Rabha. अभी का जो टॉपिक है वो है HIMALAYAN GRAY LANGUR। इसके बारे में पढ़ूंगा, साथ ही साथ एक्सप्लेनेशन भी दूंगा, लेकिन उससे पहले एक सवाल। तो सवाल ये है, fundamental duties are mention in the following part of the constitution of India. पहला option part 3, second option part 4, third option part 4 A और लास्ट ऑप्शन है पार्ट 6। इसका जो सही आंसर है आप सोच के रखिए या फिर आप कमेंट में लिख सकते हैं, लेकिन मैं इसका सही आंसर दूंगा वीडियो के लास्ट में। तो अभी स्टार्ट करते हैं अपना एक्सप्लेनेशन। तो मैंने एक्सप्लेनेशन के लिए सहारा लिया है वाजीराम एंड रवि का। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा है HIMALAYAN GRAY LANGUR। एक स्टडी पब्लिश हुआ और ये पब्लिश हुआ एक जर्नल में, जर्नल का नाम है थ्रेटन टेक्सा। तो उसके अनुसार ये बोल के रखा है जैसे जैसे इनका जो रहने का जगह एलिवेट होगा वैसे वैसे क्या होगा, उनका जो ग्रुप है HIMALAYAN GRAY LANGUR का, ये प्रेफर करेंगे फ्रूट्स और डिफरेंट टाइप के फ्लावर्स खाने के लिए। ये देखो, ये प्यारा सा HIMALAYAN GRAY LANGUR है, कितना सुंदर दिख रहा है। अभी आते हैं अबाउट पे। अबाउट पे क्या बोल के रखा है, HIMALAYAN GRAY LANGUR या फिर उसको बोलते हैं चांबा सेक्रेट लंगूर और साइंटिफिक नेम है सेमनोपिथिकस अजाक्स। ये एक कोलोबाइन है। कोलोबाइन का मतलब क्या है, ये लीफ ईटिंग मंकी है, यानी कि ये पत्ते खाता है। इसको कंसिडर किया गया है एज एन एंडेंजर्ड स्पीशीज क्योंकि ग्लोबली इसका जो पॉपुलेशन है वो 1500 से भी नीचे चला गया है। तो 1500 जो मैं कंसिडर कर रहा हूँ वो बेबीज़ को कंसिडर नहीं कर रहा हूँ, मैं कंसिडर कर रहा हूँ मैच्योर इंडिविजुअल्स, राइट। और ये अभी कितने बचे हैं ग्रुप्स में, 15 से लेकर 20 ग्रुप्स में अभी बचे हुए हैं। तो अभी आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। ये बोल के रखा है इनका जो रहने का जो एरिया होता है वो रहता है 2200 से लेकर 4000 मीटर्स अबव सी लेवल होता है। तो ये पाया जाता है सब ट्रॉपिकल रीजन में, ट्रॉपिकल मॉइस्ट टेम्परेट में, अल्पाइन रीजन में, कॉनिफेरस रीजन में और साथ ही साथ ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट और स्क्रब लैंड्स में। अभी आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। यहाँ पे बोल कर रखा है ये एंडेमिक है, यानी कि जम्मू कश्मीर में पाया जाता है और साथ ही साथ हिमाचल रीजन में भी पाया जाता है जो कि वेस्टर्न himalayas में आते हैं। लेकिन जहाँ पे, लेकिन वहाँ पे जो इकोसिस्टम है वो वल्नरेबल है। क्यों वल्नरेबल है? क्योंकि वहाँ पे एंथ्रोपोजेनिक प्रेशर पड़ता है। अभी देखते हैं एंथ्रोपोजेनिक प्रेशर क्या होता है। इसका मतलब क्या है, ह्यूमन एक्टिविटी जैसे कि पोल्यूशन होगा, डिफॉरेस्टेशन होगा, तो इसका इंपैक्ट उनके ऊपर पड़ेगा। और ये भी रिपोर्ट बोल के रखा है कि ये पाकिस्तान और साथ ही साथ नेपाल में ये पाए जाते हैं। ये तो था एक्सप्लेनेशन। अभी आते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे इसका आंसर जो है वो है सी, पार्ट फोर ए, क्योंकि पार्ट 3 रिप्रेजेंट करता है एफ आर को, यानी कि फंडामेंटल राइट्स। पार्ट 4 ये डी पी एस पी को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि directive principle of state policy, और पार्ट 6 रिप्रेजेंट करता है स्टेट्स को। तो इसका आंसर क्या हुआ, ऑप्शन सी, पार्ट फोर ए। तो अभी के लिए इतना ही। अगर मेरा कंटेंट आपको अच्छा लगता है तो please like, share and subscribe, and thank you very much for watching my videos.